Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपके लिए लेके आए हैं मैगी और ब्रेड से बनने वाली बहुत ही यम्मी रेसिपी। तो आज की ये रेसिपी बच्चों की फेवरेट होने वाली। इसे आप मात्र दो से तीन चम्मच तेल में पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फटाफट आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई और फ्लेम को कर देंगे ऑन। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा जैसे ही हमारा क्रैकल हो जाएगा उसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज और उसे हम एक दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही प्याज हल्का गोल्डन कलर का हो जाएगा हम उसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर और टमाटर को ही हम दो से तीन मिनट तक सॉफ्ट होने देंगे। उसके बाद हम उसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट अनुसार नमक और इन्हें हम मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। तब उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग एक गिलास पानी। पानी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक पैकेट मैगी और उसके बाद हम उसमें डालेंगे मैगी मसाला। और यहाँ पे हमें कोई भी चीज़ें मिक्स नहीं करनी है, इन्हें हम मिक्स कर लेंगे और फिर इसे हम दो से तीन मिनट तक ढक देंगे और लो फ्लेम पे इसे हम कुक होने देंगे। तो अब हम मैगी को चेक कर लेंगे। मैगी हमारे यहाँ पे कुक हो चुका है, बिल्कुल भी इसमें जूस नहीं होना चाहिए। तो अब जूस बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया और धनिया को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हमारी मैगी यहाँ पे हो गई है रेडी। इसे हम किसी बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो जब तक हमारी मैगी ठंडी हो रही, चलिए हम चलते हैं दूसरे प्रोसेस में। यहाँ पे हमने लिया है लगभग पाँच से छः ब्रेड की स्लाइसेस और उसके किनारे के एजेस को हमने काट दिया है, जिससे हमें नाश्ता बनाने में आसानी होगी। तो हम इस नाश्ता बनाने के लिए हम यहाँ पे एक बैटर तैयार करेंगे। यहाँ पे हमने लिया है दो चम्मच मैदा और उसमें थोड़ी सी क्वांटिटी में पानी डाल करके एक गाढ़ा बैटर रेडी करेंगे। तो बस इसी तरह मुझे बैटर रेडी करना है। तब हम यहाँ पे लेंगे एक ब्रेड, उसे बेलन से हल्का सा कर लेंगे फ्लैट। तो अब ब्रेड हमारा फ्लैट होगा। इसमें हमने जो मैगी की स्टफिंग बनाई तो उसे हम यहाँ पे फिल करेंगे। तो ऐसे साइड में रख देंगे और फिर उसके बाद रखने के बाद जो हमने बैटर तैयार किया उसे हम किनारे किनारे लगा देंगे। को चारों एजेस में लगाने के बाद इसे हम ऐसे रैप कर लेंगे, जैसे रोल बनाते उसी तरह हम इसे रैप कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से रैप हो जाएगा। तो इसे हाथों में लेकर के ब्रेड रोल जैसे बनाते उसी तरह हम इसे इसके एजेस को रैप करते हुए इसी प्रोसेस से अगर आप बनाना चाहते हो तो बनाइए, नहीं तो एक दूसरे प्रोसेस से भी हम इस रेसिपी को बना सकते हैं। दूसरे प्रोसेस में हमें चाहिए थोड़ा सा पानी और ब्रेड की स्लाइस को हम थोड़ा सा करेंगे हल्का सा डिप और फिर दोनों हथेलियों के बीच में प्रेस करते हुए पानी को हम निचोड़ लेंगे।
तो जैसे ही पानी हमारा अच्छे से निचोड़ जाएगा, हम जो स्टफिंग मैगी की रेडी किए हैं उसे हम यहाँ पे रखेंगे और फिर इसे हम रोल के रोल बनाते हुए इसे हम पैक कर लेंगे। तो आप दोनों में से किसी भी प्रोसेस से इस नाश्ते को रेडी कीजिए। तो हमने यहाँ पे सारे नाश्ते को उसी प्रोसेस से रेडी कर लिया है। तो अब हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। चलिए हम इसे थोड़ा सा क्रिस्पी और कुरकुरा बना लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे नाश्ते को करेंगे सैलो फ्राई। सैलो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल और उसे हम कर लिए हैं मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म। अब एक एक करके नाश्ते को हम यहाँ पे डालेंगे। जैसे ही नाश्ता हमारा एक कलर गोल्डन कलर का हो जाएगा एक साइड से, तो हम इसे अलट पलट के दोनों साइड से क्रिस्पी कुरकुरा होने तक इसे हम पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं नाश्ते में हमारे बहुत ही अच्छा कलर आया हुआ है और बनकर में हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है। तो लीजिए फ्रेंड, रेडी है हमारा आज का इजी टू यूनिक रेसिपी, जिसे बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। अगर आप उन्हें मिनटों में बना कर देंगे तो ये बच्चों का फेवरेट हो जाएगा और बच्चे इसे मांग मांग खाना पसंद। तो इस रेसिपी को आप चाय के साथ या फिर टमाटो केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए इन सर्दियों के मौसम में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।